Hello viewers, welcome back to our channel Excel English Zone. जी हाँ, आज के इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे कि YouTube से पैसा कब और कैसे कमाया जा सकता है, और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि किन किन लोगों को YouTube पे आना चाहिए और किन को नहीं आना चाहिए। तो सबका सब डाउट क्लियर होगा, तो बने रहे मेरे चैनल पे। चैनल पे अगर बिल्कुल नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को अंत तक देखें। अगर अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर ठोकना। तो मैं बताना चाहूँगा कि YouTube का कुछ नियम होता है, जैसे हर किसी के मोबाइल में एक ऑटोमेटिक ईमेल आईडी होता है। ईमेल आईडी को रीनेम करना होता है, यानी कि उसको एडिट करके चैनल का नाम देना होता है। उस चैनल का नाम देने के बाद आप क्या करते हैं कि उस पर वीडियोज़ अपलोड करना शुरू कर देते हैं। जैसे ही शुरू करते हैं तो YouTube का एक फॉर्मेट होता है, बेसिक फॉर्मेट है, एक टर्म्स एंड कंडीशंस है कि आपको क्या करना है कि पिछले एक साल के अंदर, जी हाँ पिछले एक साल के अंदर चार हज़ार घंटे वॉच टाइम, यानी कि आपका वीडियो चार हज़ार घंटे तक देखा जाना चाहिए, और साथ ही साथ कम से कम एक हज़ार सब्सक्राइबर्स। जी हाँ, आपने सही सुना, एक हज़ार सब्सक्राइबर पिछले एक साल के अंदर, और पिछले एक साल के ही अंदर चार हज़ार घंटों तक आपकी वीडियो चलनी चाहिए। उसके बाद में आपका चैनल एबल हो जाता है मोनेटाइजेशन के लिए। तो मोनेटाइजेशन जैसे ही आपका ऑन होता है तो उसके बाद में गूगल से जो है गूगल पिन वगैरह आता है YouTube के तरफ से, तो एडसेंस पिन जिसको बोलते हैं, तो आप एडसेंस पिन वगैरह लगा के अपना ओके कर लेते हैं सारा का सारा बैंक अकाउंट नंबर ये सब। उसके बाद में आप वीडियोस डालते जाते हैं, डालते जाते हैं। जिस दिन आपका व्यूज़ बढ़ने लगता है तो सबसे पहले तो आपको पता होगा कि डॉलर में रुपया आता है। जी हाँ, डॉलर में आता है तो व्यूज़ के आधार पे आता है। ये उतने मायने नहीं रखते कि आपके सब्सक्राइबर कितने बढ़ रहे हैं, बल्कि ये मायने रखते हैं कि आपके व्यूज़ कितने आ रहे हैं, उसके बाद में आपको देखने वाले कितने देर देख रहे हैं, तो ये फ़र्क पड़ता है। तो इससे पैसा आती है, और पैसा इससे भी कैसे आती है, तो आपके वीडियोस पे मोनेटाइजेशन के बाद एड्स जोड़ा जाता है, यानी कि प्रचार आने लगता है। जैसे ही प्रचार आता है तो उस प्रचार का रुपया, उस एडवर्टीजमेंट का रुपया आपको मिलता है। तो सबसे पहले YouTube के पास पैसा हो जाता है, हंड्रेड परसेंट पैसा। कोई भी कंपनी अगर अपना प्रचार करवाती है तो हंड्रेड परसेंट पैसा YouTube को देती है। उसमें से YouTube 55 परसेंट अपने यूट्यूबर्स को दे देता है, अपने यूट्यूबर्स को 55 परसेंट दे देता है और 45 परसेंट खुद रख लेता है। तो ये होता है इसका बेसिक खाका। ये नहीं कि एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा पूरा हो जाने से पैसे की बारिश होने लगती है, ऐसी कोई बात नहीं है। अगला क्वेश्चन था कि ये YouTube पे किसको किसको आना चाहिए, किसको नहीं आना चाहिए। देखिए, जो लोग नियमित रहते हैं, जो लोग रेगुलर रहते हैं, उन्हीं को YouTube पर आना चाहिए, क्योंकि इसमें नियमित वीडियोस बनाना बहुत ज़रूरी है। और नियमित वीडियोस नहीं बनाएंगे तो लोग आपको समझेंगे कि ये YouTube छोड़ दिया है, तो इसलिए यह भी बहुत ज़रूरी है। तो उन लोगों को जो लोग रेगुलरिटी रखते हैं और पंक्चुअल होते हैं, समयनिष्ठ होते हैं, उनको YouTube पे आना चाहिए, क्योंकि इससे बड़ा प्लेटफॉर्म कोई नहीं है। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। अगर बेहतर लगा हो तो एक बार पुनः कहूँगा मैं, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।